कि क्या होगा बोले कल्यों में इंटर कास्ट मेरिज होगी और इंटर कास्ट मेरिज को एक्सेप्ट कर लिया जाएगा और कानून भी बनी गए आप बच्चों को कुछ नहीं कह सकते लेकिन भारतिय संसकारों के अनुसार अगर इस पर चड़्चा की जाए तो इस इंटर कास्ट मेरिज को उचित नहीं माना गया आज जो चीजें हो रही हैं कि अपनी ही मर्जी के मताबिक हम करेंगे जो हमें करना है और करते भी हैं लोग उने रोक भी नहीं सकते राइट भी नहीं अधिकार भी नहीं है कैसे रोकेंगे आप आपे क्या राइट है जो आप रोक लेंगे किसी को हम भी नहीं रोक रहें किसी को जो इंटर कास्ट मेरिज करते हैं युबाओं से मेरा निवेदन है आग्रे है हम मनुष्य से बनकर आए हैं पसू नहीं और मनुष्य की योनी में जब जन्म लिया उसी समय हमारे उपर बहुत responsibility हो गई थी जिन माबाप के गर में हमारा जन्म हुआ है उन माबाप की ही नहीं बलकि उनसे पूर्व जो पित्र हैं उनकी भी जिम्मेदारी हमारे उपर है हमारा एक आचरण उन पित्रों को नरक में डखा मार सकता है और हमारा सतुगुन हमारे उन पित्रों को भगवान के धाम तक पहुँचा सकता है जैसे ट्रेन के इंजन के पीछे तमाम डिब्बे होते हैं और यात्री अपनी मंजिल तक पहुंच जाते हैं चलता तो अकिला इंजन नहीं है डिब्बे नहीं चलते हैं इंजन नहीं चलता है लेकिन इंजन का सहरा लेकर डिब्बे भी अपनी मंजिल तक पहुंचते हैं इस समय अगर हम जिंदा हैं तो हम इंजन हैं और हमारे जो पित तो जो कर्म हम करेंगे उसका reaction उसका फल हमारे पित्रों को जेलना पड़ेगा इसलिए intercast marriage हमारे यहँ allow नहीं है हमारे भी संस्कृति में नहीं है अब कोई कर रहा है या करते हैं या कर ली है या कर चुके हैं या अगे करेंगे हमारे यह वो तालबानी नयाय तो है नहीं कि तुमने ऐसा किया हम खड़ो उठा लेंगे ऐसा कुछ नहीं है यह तो आप जो चाहे करें लेकिन मैं जो सिध्धन तो बता रहा हूँ वो आपके धर्म के अनुसार बता रहा हूँ जो संस्कृति है उसकी अनुसार बता रहा हूँ कि कल्योग में मन मानी साधियां लोग करेंगे अब तो चार चार साधी कर रहे हैं लोग एक है तो दूसरी कर रहे हैं दूसरी है तो तीसरी कर रहे हैं और अब तो कही कही कर रहे हैं जब उसे पेस्बुक आया है यह हमारी समस्कृती रहे है भगवान ने जो एक दिया है एक दी है उसी के साथ प्रेम से रहो घर का महौल अच्छा रखो प्रेम से रहे है